क्वेश्चन नंबर एट, यहाँ पे हमें सिंपल कैश बुक बनाना है और उसे लेजर्स में ट्रांसफ़र करना है। पहला तारीख को दिया हुआ है सुशांत स्टार्ट कर रहा है बिजनेस पच्चीस हज़ार रुपये के कैश में। फिर दो तारीख को कैश परचेस किया गया है दो हज़ार रुपये का। तीन तारीख को प्रशांत से हमने गुड खरीदा है एक हज़ार पाँच सौ रुपये का। छः तारीख को डिपॉजिट किया है बैंक में तीन हज़ार पाँच सौ रुपये। सात तारीख को प्रशांत को हमने दिया है एक हज़ार रुपये। फिर दस तारीख को कैश सेल किया है बारह सौ रुपये का। इसके बाद बारह तारीख को हमने संजय को सोल्ड किया है तीन सौ रुपये का सामान। चौदह तारीख को फिर हमने रिसीव किया है कैश संजय से सौ रुपये और बीस तारीख को वेजेस पे किया है एक सौ पचास रुपये का। बाईस तारीख को परचेस किया है कैश परचेस है ये चौदह सौ रुपये का। फिर पच्चीस तारीख को हमने सैलरी एक्सपेंसेस पे किए हैं एक सौ बीस रुपये के। सत्ताईस तारीख को हमने बैंक में पैसा जमा किया है पाँच सौ रुपये। अट्ठाईस तारीख को मशीनरी परचेस किया है पाँच हज़ार रुपये का और तीस तारीख को विड्रॉ किया है आठ सौ रुपये। तो हम यहाँ पे सबसे पहले सिंपल कैश बुक बनाएंगे जिसका कॉलम होगा date particular J F amount, date particular J F amount. पहले तारीख को हमने बिजनेस स्टार्ट किया है तो इसका एंट्री होगा cash account D R to capital. इसलिए हमने कैश अकाउंट डी आर हो रहा था इसलिए इसके डी आर साइड पे हमने लिखा टू कैपिटल पच्चीस हज़ार रुपये। फिर कैश परचेस है तो इसका एंट्री होगा purchase account D R to cash. तो क्योंकि कैश क्रेडिट में आ रहा है इसलिए क्रेडिट साइड पे हम लिखे बाय परचेस दो हज़ार रुपये। फिर यहाँ पे कहा गया है कि गुड परचेस फ्रॉम प्रशांत, तो ये तो क्रेडिट परचेस है तो इसकी एंट्री नहीं होगी क्योंकि कैश बुक में सिर्फ कैश का जो एंट्री होता है वो आता है, इसमें क्रेडिट का एंट्री नहीं होता, ये परचेस बुक में जाएगा। तो इसे अभी अपन स्किप करते हैं। फिर छः तारीख का देखेंगे डिपॉजिट इनटू बैंक, बैंक में पैसा जमा किया तो इसका एंट्री होगा bank account D R to cash. तो यहाँ पे कैश क्रेडिट हो रहा है इसलिए हम छः तारीख का लिखेंगे बाय बैंक तीन हज़ार पाँच सौ रुपये। फिर सात तारीख को प्रशांत को हमने पैसा पे किया है तो इसका एंट्री होगा Prashant account D R to cash. तो कैश क्रेडिट हो रहा है इसलिए क्रेडिट साइड पे हमने लिखा बाय प्रशांत एक हज़ार रुपये। इसके बाद दस तारीख को है कैश सेल्स, जिसका एंट्री होता है cash account D R to sales. तो कैश के डी आर साइड पे हम लिखेंगे टू सेल्स बारह सौ रुपये। अब बारह तारीख को हमने संजय को माल बेचा है तो ये तो क्रेडिट है क्योंकि यहाँ पे कैश वर्ड नहीं दिया हुआ है, इसका मतलब ये है कि हमने क्रेडिट सेल किया है तो इसकी एंट्री नहीं होगी कैश बुक में। फिर चौदह तारीख का एंट्री करेंगे तो यहाँ पे है receive cash from Sanjay, Sanjay से हमें पैसा मिला तो cash account D R to Sanjay. तो कैश डी आर हुआ इसलिए डी आर साइड पे हमने लिखा टू संजय सौ रुपये। फिर यहाँ पे है वेजेस पे बीस तारीख को, तो इसका हो जाएगा wages account D R to cash, cash credit हो रहा है इसलिए क्रेडिट साइड पे हमने लिखा बाय वेजेस एक सौ पचास रुपये। फिर बाईस तारीख को है कैश परचेस, तो purchase account D R to cash, तो क्रेडिट साइड पे हमने लिखा बाय परचेस चौदह सौ रुपये। फिर पच्चीस तारीख को सैंडरी एक्सपेंसेस पे किया है तो इसका एंट्री हो जाएगा sundry expenses D R to cash, इस, इसलिए हमने यहाँ पे लिखा बाय सैंडरी एक्सपेंसेस एक सौ बीस रुपये। इसके बाद सत्ताईस तारीख को दिया हुआ है डिपॉजिट इनटू बैंक, जिसका एंट्री होगा bank account D R to cash, cash credit हुआ इसलिए क्रेडिट साइड पे लिखा है हमने इसके बाय बैंक पाँच सौ रुपये।
इसके बाद अट्ठाईस तारीख को मशीनरी परचेस, तो इसका एंट्री होगा machinery account D R to cash. फिर से कैश क्रेडिट हो रहा है इसलिए यहाँ पे हमने लिखा बाय मशीनरी पाँच हज़ार रुपये। फिर तीस तारीख को है विड्रॉ फ्रॉम बैंक, तो इसका एंट्री होगा cash account D R to bank. Cash D R हो रहा है इसलिए हमने डी आर साइड पे लिखा टू बैंक आठ सौ रुपये। अब हम इसका टोटल करेंगे तो आ जाएगा सत्ताईस हज़ार एक सौ। उसके बाद दो हज़ार, तीन हज़ार पाँच सौ, एक हज़ार, चार हज़ार पाँच सौ, चौदह सौ, एक सौ बीस, पाँच सौ और पाँच हज़ार को जोड़ेंगे और उसे सत्ताईस हज़ार एक सौ से माइनस करेंगे तो हमारा बैलेंस आ जाएगा तेरह हज़ार चार सौ तीस रुपये। ये हम लिखेंगे तीस तारीख को बाय बैलेंस कैरी डाउन। ये हमारा सिंपल कैश बुक बन गया। अब इसके बेस पे हम लेज़र अकाउंट बनाएंगे। तो अब हम लेज़र में सबसे पहले कैपिटल अकाउंट बनाएंगे। कैपिटल जो है वो कैश बुक में डेबिट साइड पे आया है, तो जब हम कैपिटल अकाउंट बनाएंगे तो उसके क्रेडिट साइड पे वो ब्रॉट डाउन होगा। हमेशा ये अपोजिट होता है, अगर डेबिट साइड पे है तो वो क्रेडिट साइड पे जाएगा, क्रेडिट साइड पे है तो डेबिट साइड पे उसकी एंट्री होगी। तो कैश बुक में डेबिट साइड पे था इसलिए हमने यहाँ लिखा बाय कैश अकाउंट पच्चीस हज़ार रुपये, जो कि कैपिटल का ही अमाउंट था, और इसी को हम टोटल करेंगे और यही अमाउंट जो है वो हमारा तीस तारीख को बाय बैलेंस कैरी डाउन हो जाएगा डेबिट साइड पे पच्चीस हज़ार रुपये से। इसके बाद परचेस अकाउंट बनाएंगे तो परचेस कैश बुक में आया है, एक तो दो तारीख को आया है दो हज़ार रुपये का, उसके बाद आया है बाईस तारीख को चौदह सौ रुपये का, तो यही दोनों अमाउंट आएगा, इसके अलावा कहीं पे भी परचेस नहीं है। और ये क्रेडिट साइड पे है तो जब परचेस बुक बनाएंगे तो वो डेबिट साइड पे आएगा, तो इसे हमने डेबिट साइड पे ट्रांसफ़र किया टू कैश दो हज़ार रुपये दो तारीख का एंट्री किया, फिर बाईस तारीख का एंट्री किया चौदह सौ रुपये वाला, फिर टोटल करेंगे तो तीन हज़ार चार सौ आ जाएगा। उसी को हम क्रेडिट साइड पे ट्रांसफ़र करेंगे तो बाय बैलेंस कैरी डाउन हमारा आ जाएगा तीन हज़ार चार सौ रुपये। इसके बाद सेल्स अकाउंट बनाएंगे। सेल्स एक ही बार आया हुआ है बारह सौ रुपये का दस तारीख को, वो हमारा जब अपन ट्रांसफ़र करेंगे तो सेल्स अकाउंट में क्रेडिट साइड पे चला जाएगा क्योंकि अभी डेबिट में है, और यहाँ पे ये डेबिट क्रेडिट साइड पे आ गया। और इसे हम क्योंकि ये कैश अकाउंट से लेके लिख रहे हैं तो इसलिए यहाँ पे लिखा आएगा बाय कैश अकाउंट बारह सौ रुपये, और यही अमाउंट इधर पे डेबिट साइड पे बाय बैलेंस कैरी डाउन हो जाएगा तीस तारीख को। फिर हम मशीनरी अकाउंट बनाएंगे। मशीनरी एक ही बार ख़रीदा गया था अट्ठाईस तारीख को पाँच हज़ार रुपये का, ये क्रेडिट साइड पे है तो जब एंट्री करेंगे तो वो मशीनरी अकाउंट में डेबिट में आएगा। कैश बुक से लिखा है हमने इसलिए यहाँ पे लिखा टू कैश पाँच हज़ार रुपये टोटल करेंगे और इसी को क्रेडिट साइड पे बाय बैलेंस कैरी डाउन करेंगे। फिर प्रशांत अकाउंट बनाएंगे। प्रशांत का जो नाम है वो एक ही बार आया है सात तारीख को एक हज़ार रुपये का, ये क्रेडिट साइड पे था तो प्रशांत अकाउंट में डेबिट साइड पे आएगा टू कैश, तो हमने इसका डेबिट साइड पे एंट्री कर दिया और इसका टोटल करने के बाद वही अमाउंट हमारा तीस तारीख को, ये हर महीने के तीस तारीख को ही क्या होता है बाय बैलेंस कैरी डाउन, यानी कि ये लास्ट में बैलेंस निकलता है, तो ये बाय बैलेंस कैरी डाउन हमने एक हज़ार रुपये किया। फिर संजय का अकाउंट बनाएंगे तो संजय का नाम डेबिट साइड पे आया है सौ रुपये का, चौदह तारीख का है ये, तो उधर डेबिट में आया था इसलिए इस साइड पे क्रेडिट में ये ट्रांसफ़र हुआ है बाय कैश एक सौ रुपये, इसी का टोटल करेंगे और इसी को तीस तारीख को बाय बैलेंस कैरी डाउन करेंगे।
फिर हम बैंक Account बनाएंगे। बैंक हमारा आया है छः तारीख को तीन हज़ार पाँच सौ रुपये का। उसके बाद आया है सत्ताईस तारीख को पाँच सौ रुपये का। तो ये दोनों क्रेडिट साइड पे आया है तो इसको हम डेबिट साइड पे ट्रांसफ़र करेंगे। तो ये यहाँ पे ट्रांसफ़र हुआ छः तारीख का टू कैश तीन हज़ार पाँच सौ रुपये और सत्ताईस तारीख का टू कैश पाँच सौ रुपये। टोटल करेंगे तो चार हज़ार आएगा। इसके बाद बैंक साइड पे था ये आठ सौ रुपये वाला तीस तारीख का, तो वो डेबिट साइड पे था, तो इसे एंट्री हम क्रेडिट साइड पे करेंगे बाय कैश करके आठ सौ रुपये। अब ये चार हज़ार रुपये में से आठ सौ रुपये माइनस करेंगे तो बैलेंस हमारा आएगा तीन हज़ार दो सौ रुपये, जो कि हमारा बैलेंस कैरी डाउन होगा। इसके बाद वेजेस Account बनाएंगे। वेजेस क्रेडिट साइड पे आया हुआ है तो जब इसे ट्रांसफ़र करेंगे तो वो डेबिट साइड पे जाएगा। तो इसका डेबिट साइड पे हमने ट्रांसफ़र किया बीस तारीख को टू कैश एक सौ पचास रुपये, इसी को टोटल करेंगे, यही तीस तारीख को बाय बैलेंस कैरी डाउन होगा एक सौ पचास रुपये से, और यही हमारा सॉल्यूशन होगा।